इन दोनों साइबर क्राइम से जुड़े मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। वहीं ऑनलाइन ठगी का एक ऐसा ही मामला संगरूर के धूरी के पेधवी गांव से सामने आया है, जहां पर एक किसान के साथ छिहत्तर लाख तीस हजार रुपए की ऑनलाइन ठगी की गई है। फिलहाल POLICE मामले की जांच कर रही है।
ऑनलाइन ठगी के बढ़ते मामले इन दिनों लोगों के लिए परेशानी का सबब बने हुए हैं, जिसके चलते कई बार तो लोग ऑनलाइन ठगी के चलते अपनी जीवन की सारी कमाई खो बैठते हैं। ऐसा ही मामला सामने आया है संगरूर के धूरी के पेधनी गांव में, जहां एक किसान के साथ छिहत्तर लाख तीन हजार रुपए की ऑनलाइन ठगी हुई। दरअसल किसान के अनुसार उसको फोन आया कि उसका पेटीएम बंद हो रहा है, जिसके बाद उसे अपने मोबाइल में एक एप्लीकेशन डाउनलोड करने को बोला गया। वहीं एप्लीकेशन डाउनलोड होते ही अकाउंट से पैसे निकलने लगे, जिसके बाद बड़ी संख्या में इकट्ठा हुए किसानों ने POLICE को शिकायत की। फिलहाल POLICE ने मामला दर्ज कर मामले की जांच शुरू कर दी है।
ਉਹਦੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਰਿਸੀਵ ਕਰ ਲਈ ਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਸਾਈਬਰ ਕ੍ਰਾਈਮ 'ਚ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਉਹੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਥਰੂ ਐਸਐਸਪੀ ਸਾਹਿਬ ਆਦਰ ਆਪਣੇ ਸੰਗਰੂਰ ਤੋਂ ਉਧਰ ਨੂੰ ਭੇਜਣ ਲੱਗੇ ਆ, ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਇਹਦੀ ਸਹੀ ਦਿਸ਼ਾ ਵੱਲ ਕਾਰਵਾਈ ਹੋ ਸਕੇ।
किसान के साथ कैसे हुई ठगी? किसान गुरसेवक सिंह को सात दिसंबर को एक मैसेज आया, जिसमें उसके पेटीएम बंद होने की जानकारी दी गई। आठ दिसंबर को एक कॉल आई, जिसमें पेटीएम अकाउंट बंद होने की बात कही गई और किसान से पेटीएम वॉलेट में एक रुपए ऐड करने को कहा गया। फिर किसान को मोबाइल में एक एप्लीकेशन डाउनलोड करने को कहा गया, जिसके बाद शुरू हो जाता है ठगी का खेल।
ਪੇਟੀਐਮ ਵੱਲੋਂ ਮੈਸੇਜ ਆਇਆ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਪੇਟੀਐਮ ਕੇ ਵਾਈ ਸੀ ਸਸਪੈਂਡਡ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਅੱਠ ਦਸੰਬਰ ਬਾਰਾਂ ਵੱਜ ਕੇ ਚੁਰੰਜਾ ਮਿੰਟ 'ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਾਲ ਆਈ ਪੇਟੀਐਮ ਵੱਲੋਂ ਅਤੇ ਬੋਲ ਰਹੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪੇਟੀਐਮ ਅਧਿਕਾਰੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਗੱਲ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੋਲਿਆ ਕਿ ਆਪਣੇ ਪੇਟੀਐਮ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਰੁਪਈਆ, ਮਤਲਬ ਪੇਟੀਐਮ ਵੋਲਟ 'ਚ ਇੱਕ ਰੁਪਈਆ ਐਡ ਕਰ ਲਓ। ਇੱਕ ਰੁਪਈਆ ਐਡ ਕਰਨ 'ਤੇ ਪੇਟੀਐਮ ਵੋਲਟ 'ਚ ਇੱਕ ਰੁਪਈਆ ਹੋ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਆਪਣੀ ਫੋਨ ਵਿੱਚ ਪਲੇ ਸਟੋਰ ਤੋਂ ਕੇ ਯੂ ਐਸ ਨਾਮ ਦੀ ਐਪ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰ ਲਓ। ਜਦੋਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਮੈਂ ਐਪ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕੀਤੀ ਆ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਸਾਰਾ ਫੋਨ ਟਰੇਸ ਹੋਣ ਲੱਗਿਆ। ਜੋ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਫੋਨ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਵੀ ਦਰਜ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਆਪਣਾ ਪਾਸਵਰਡ ਜਾਂ ਕਸਟਮਰ I D, ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ।
ऑनलाइन ठगी के इस मामले के सामने आने के बाद हर कोई हैरान है। हालांकि POLICE अधिकारी का कहना है कि उनके पास एक शिकायत आई है, जिसमें किसान के साथ छिहत्तर लाख तीन हजार की ठगी हुई है और हमने इस पूरे मामले को चंडीगढ़ साइबर क्राइम को भेज दिया है, जिसकी जांच की जा रही है और जल्द ही दोषियों को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। धूरी से जनता टीवी के लिए हर्ष कौशिक की रिपोर्ट।